प्रियोजनाओं के मंगलवार को शिमला से बर्चुल कारेकरम के जरिये ओनलाइन शिला ने असबाउद घाटन किया इस मोके पर जल शक्ती मंतरी महेंदर सिंग ठाकुरबा विधायक रकेश जमवाल समुधायक भवन सुन्दनगर में मौजूद रहे इस मोके पर मुखे मंतरी जैरम ठाकु ने शिमला से ओनलाइन लोकारपन किया सुन्दनगर इलाके में क्रीब सवासाथ क्रोड रुपई की लागत से बनने वाली सडक का शिला नयास किया जिससे गाउं के डाई हजार कि अवादी को लाव निवती होगी 2.85 क्रोड रुपई से बनने वाले बागवानी विश्राम ग्रह हरावाग और क्रीब 4 क्रोड रुपई से बनने वाले लोक निर्मान विभाग विश्राम ग्रह सुन्दनगर के अतरिक्त भवन के निर्मान कार्यों की अधार शीला रखी मुख्य मंतरी सुन्दनगर शहर के लिए साड़े बाइस क्रोड रुपई की लागत की उठाओ पेजल योजना के जिन्नोदार कार्यों का नीप पत्तर रखा इससे शहर के ग्यारा बाड़ों की 21,000 के वादी को 24 गंडे शुद पेजल सुविदा मिलेगी इसके लाबा मुख्य मंतरी ने बाइला खड़ पर एक रोड रुपई से बने पूल का उधगाटन किया इससे कुर्डा शिहली बाइला गाउं के लगबग 800 लोगों को हर मोसम में सड़क सुविदा उपलब्ध होगी इसके साथ एक सो तीन दशलब 57 लाग से बने बागवानी विभाग सुन्दनगर के नए भवन का लोक अरपन किया मैं आज साथ बड़ी परियोजनाओं का बीदी बत रूप से शेलानिया सवरुद गाटन हो गएगा जो आया मानिय मुख्या मंत्री आदनी ठाकुर जाराब जी के वर्चल अविभासन से हुआ है उसके लिए स्थानिये विधाय का राकेश जमवाल जी को धेर सारी विधाई हार दिख वधाई क्यूंकि 45 क्रोड रुप्या वर्चल मीटिंग के माद्यम से हासिल करना एक बहुत बड़े उपलब्दी है जैसे मानिय मुख्या मंत्री जी ने भी कहा है कि इस क्षेत्र के अंदर लगभग 500 क्रोड रुपे के काम चले है और उने 500 क्रोड के काम हो मैं से 200 क्रोड के काम जाए वो जलसक्ती विभागे है और 100 क्रोड के काम जहां लोकद्रमान विभागे हैं बाकी जो 200 क्रोड के काम है वो दूसरे अन्य जो विभाग उनके माद्यम से हैं आज से पिछले जितने धाई वर्ष का कारेकाल थाकुर जैराम जी के नित्रत्तों में और यहां के स्थानी विधायक राकेश जमवाल जी के अच्छक प्रियास्तों से जो है वो उन सभी कारेकालां के ओपर भारी पड़ेगा और मैं चाहूंगा कि यतने भी काम चले हैं और आकेश जमवाल जी खुद भी मॉनिट्री कर रहे हैं और जैसे सीम साहब ने का कि पैसे की कोई कमी निया धन की कोई कमी हमारे पास नहीं मुख्यमंत्री जी के नेत्रेतों में लगातार विकास की इस गंगा को आगे बढ़ाएंगे आगे तक ले जाएंगे विकास किसी भी हालत में रुकने नहीं देंगे मुख्यमंत्री ने कहा कि मिनिस्ट्री अफ होम अफेर जो है वो अभी तक इजाज़त नहीं दे रहे हैं मुख्यमंत्रियों को कि आप अपने परदेश के अंतर जाएंगे और वहां पर कोई ना कोई कारेकरम करें तो फिर मुख्यमंत्री ने एक नई रास्ता निकाड़ा कि हम वर्चल ऐसी मीटिंगों के मादियम से जो है वो नई स्कीमों का सुभाराम करेंगे नई जो ऐसी स्कीम में पूरण हो जोकी है उनका उद्गाट